तीन नवंबर को BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष JPNadda रीवा जिले के Tyonthar में सभा को संबोधित। नमस्कार, मैं अंजना, स्वागत है आपका the Khabardar news पे। तो आइए चलते हैं आज की मुख्य खबर पर। तीन नवंबर को BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष JPNadda रीवा जिले के Tyonthar में सभा को संबोधित किए। कहा कि Tyonthar में आज आप सभी के दर्शन का सौभाग्य मिला है। ये मेरे जाति है, ये मेरे इलाके का है, ये मेरी भाषा बोलता है। इन आधारों पर चुनाव में वोट नहीं दिए जाते। वोट उसको देते हैं जो आपकी पांच साल रक्षा करे, आपको विकास के साथ जोड़े। Collector एवं जिला निर्वाचन अधिकारी Pratibha Pal के निर्देश पर प्रमुख शिक्षण संस्थानों में एक नवंबर से तीन नवंबर तक मतदाता जागरूकता के लिए विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इस क्रम में सीएम राइज कन्या उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सेमरिया में एक नवंबर को वाद विवाद प्रतियोगिता और दो नवंबर को मानव श्रृंखला बनाकर मतदाता जागरूकता के संदेश दिए गए। Satna में शुक्रवार सुबह मुख्यमंत्री ShivrajSinghChauhan ने जैन मंदिर पहुंचकर भगवान महावीर स्वामी के दर्शन किए। शिवराज ने कहा, कांग्रेस ने मध्य प्रदेश को पिछड़ा और बीमारू छोड़ा था। Kamalnath जी पूछते हैं, मेरा गुनाह क्या था, मैंने क्या पाप किया था? तो Kamalnath, आपने पाप किया था। सवा साल जब आपकी सरकार बनी तो आपने भारतीय जनता पार्टी की सभी योजनाओं पर ताला डाल दिया। Satna प्रवास पर आए मुख्यमंत्री ShivrajSinghChauhan ने कांग्रेस को फिर आड़े हाथ लिया और कहा कि विपक्ष का आईएनडीआईए गठबंधन बिखर गया है। कांग्रेस सिर्फ अपनी और अपने नेताओं के परिवारों की ही चिंता कर रही है। सोनिया गांधी अपने बेटे राहुल गांधी को स्थापित करने का प्रयास कर रही हैं, तो Kamalnath अपने बेटे को, दिग्विजय सिंह भी अपने बेटे को स्थापित करने के लिए परेशान हैं। उज्जैन में स्टार प्रचारक अमित शाह की सभा के बाद अब कांग्रेस भी स्टार प्रचारक की सभा कराने जा रही है। सबसे पहले सात नवंबर को उज्जैन में कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे सभा को संबोधित करेंगे। इस दौरान वे जिले के सातों सीट से कांग्रेस के प्रत्याशियों के लिए वोट की अपील भी करेंगे। इंदौर जिले की राऊ विधानसभा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी और पूर्व मंत्री जीतू पटवारी के भाई नाना पटवारी को न्यायालय ने गुरुवार को जेल भेज दिया। वे काफी दिनों से फरार चल रहे थे। क्राइम ब्रांच के एडिशनल डीसीपी राजेश डंडोतिया के मुताबिक राजेंद्र नगर में किसान आंदोलन के दौरान दो हज़ार सत्रह के मामले में हत्या के प्रयास का केस दर्ज किया गया था। कांग्रेस के मध्य प्रदेश प्रभारी रणदीप सुरजेवाला ने कहा, कांग्रेस की सरकार आने पर मुख्यमंत्री ShivrajSinghChauhan की भूमिका की जांच कराएंगे। उन्होंने कहा, पंद्रह मार्च से पटवारी भर्ती परीक्षा शुरू हुई जो पच्चीस अप्रैल तक चली। पुलिस ने चार अप्रैल को सॉल्वर्स के फर्जीवाड़े को पकड़कर एफआईआर दर्ज कर ली थी। शिवराज सरकार चाहती तो इस फर्जीवाड़े को रोका जा सकता था। मुख्यमंत्री और भाजपा सरकार के संरक्षण में यह घोटाला होने दिया गया।
नागेश्वर धाम कॉलोनी में हुई सनसनीखेज 10 लाख रुपए से अधिक के जेवरात की चोरी के मामले में पुलिस ने शुक्रवार को खुलासा कर दिया। मामले में घर की डॉक्टर बेटी के दो मित्र ही आरोपी निकले, जिसमें 25 तोला सोना चोरी कर ले गए थे चोर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 7 नवंबर को चुनाव प्रचार अभियान के तहत Satna आएंगे। वे यहां भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। वे यहां हवाई पट्टी मैदान में भाजपा प्रत्याशियों के पक्ष में चुनावी सभा करेंगे। PMModi का 10 दिन में यह दूसरा Satna दौरा होगा। वे 27 अक्टूबर को चित्रकूट आए थे। हालांकि उनका चित्रकूट दौरा गैर राजनीतिक था, लेकिन अब वे चुनावी दौर में राजनीतिक दौरे पर Satna पहुंच रहे हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव प्रचार के लिए पहुंचे AamAadmiParty के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री ArvindKejriwal ने एक रोड शो किया। केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली में रोज खड़े होकर धमकी दे रहे हैं कि गिरफ्तार कर लेंगे। केजरीवाल के शरीर को तो गिरफ्तार कर लोगे, लेकिन केजरीवाल की सोच को कैसे गिरफ्तार करोगे। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the Khabardar news.